क्या आपको पता है कि अच्छे लोगों के साथ ही बुरा क्यूं होता है क्योंकि वो सब को अपने जैसा समझ लेते हैं अगर आप एक अच्छे इंसान हैं और सोचते हैं कि आपको कोई सच्छा प्यार करने वाला मिलेगा तो माफ करना लेकिन आपको यूस करने वाले जादा मिलेंगे चोटी बुद्धी और बड़ी जुबान वाले लोग एक ही दिन में नजाने कितने दिलो को दुखी करते हैं आप चाहे सौ काम ठीक करो पर एक गलती की तो आपका सब पानी में चला जाता है किसी आदमी को अगर गायब करना हो तो उसे पैसे उधार दे दो लोग आप में आपको नहीं खुद को देखते हैं इसलिए अच्छा इंसान आपको अच्छा समझेगा और एक बुरा इंसान आप में बुराई ही देखेगा जीवन में कुछ बातें समझाने से समझ नहीं आती उन्हें अनुभव करके ही पता चलता है जिन्दगी में अगर आगे बढ़ना है ना तो फिर पीछे देखना छोड़ दो आप वही करेंगे जैसा आप सोचते हैं और आप वही बन जाएंगे जो आप करते हैं जिन्दगी सिर्फ एक है अब आप देख लो कि उसे हस कर जीना है या फिर रो कर जीना है जहां आदर नहीं वहां जाना नहीं और जहां आदर हो वहां किसी का अनादर नहीं करना चाहिए चोटी सोच वाला इंसान खुद भी आगे नहीं बढ़ता है और साथ वालों को भी आगे नहीं बढ़ने देता अपने मन को इस तरह से तयार करो कि हर किसी की बात को आप अपने उपर लेना बंग कर दो आपकी समस्या ये है कि आप उन लोगों के लिए भी समंदर पार कर लेते हो जो आपके लिए एक ब्रिज तक पार नहीं कर सकते इसी को भरोसा दे कर फिर उसका भरोसा तोड़ना सबसे बड़ा पाप होता है सबसे ज़्यादा दुखी अपनों का परायापन करता है जरूरत में वो ज़्यादा काम आते हैं जिनका हमें अंदाजा भी नहीं होता जहां बारिश नहों वहां फसल खराब हो जाती है और जहां संसकार नहों वहां नसल ही खराब हो जाती है जिन्दगी ने समस्दार बना के सरफ समझोते करना ही सिखाया है ध्यान रहे बादों से ज़ादा आपका काम बोलता है कुछ कपल्स को देखकर ऐसा लगता है कि अकेली ही रहना ठीक है आप मान करके दुश्मन बनाने से अच्छा है आप प्यार करके दोस्त बनाना एक आदमी को औरत का सम्मान करना चाहिए पर एक औरत आदमी का सम्मान करे या ना करे कोई बात नहीं है वाँ क्या सिस्टम है इसी का बहुत दिनों बाद मेसेज आए तो रिपलाइ भी बहुत दिनों बाद ही करना किसी को फोन में ब्लॉक करने से कुछ नहीं होता धर्द से बाहर आने के लिए कुछ रिष्टों को मन से ब्लॉक करना पड़ता है जो लोग तुम से कहते हैं कि मेरे पास टाइम नहीं है असल में उनके खास रिष्टों की लिस्ट में आपका नाम नहीं है जिन्दगी में बोलते रहो तो कि आपकी खामोशी को लोग आपकी स्विक्रती मान लेते हैं आपकी राय बहुत जरूरी है नहीं तो आप खामोश रहेंगे और लोग अपना मन माना करते रहेंगे मूर्ख इंसान अपना तो नुक्सान करता ही है लेकिन जो उसकी मदद करता है उसका भी नुकसान करता है एहते हैं कि धर्म पैसे से बढ़कर होता है लेकिन मंदर में जल्दी दर्शन करने के लिए एक्स्ट्रा पैसे देने पड़ते हैं किताबे भी बिल्कुल मेरी तरह हैं अलफाजों से भरकूर मगर खामोश हैं जरूरी नहीं कि सारे सबक किताबों से ही मिले कुछ सबक जिन्दगी और रिष्टे सिखा देते हैं मतलब से भरी दुनिया में तुम किसी एक का होना चाहते हो तो खुद को दर्द देने के लिए तयार रहना किसी भी इंसान को अगर जादा सुधारना चाहोगे पर सब ठीक है अब ये कहने की आदत पड़ गई है खुद को इतना कमजोर मत होने दो जो तुमें किसी और के एहसान की जरूरत पड़े इतनी भी सादगी से ना मिला करो सबसे ये दार अलग है ये लोग अलग है घडिया लोगों की सबसे बड़ी पहचान यही होती है कि आप उने जितनी जादा अज़द दोगे वो आपको उतनी जादा तकलीफ देंगे खत्म कर दो उस महबबत को जो आपके हिस्से का वक्त किसी और को देने लगे एक वक्त था जब हम हसकर उठा करते थे और आज कई बार पिना मुस्कुराई ही शाम हो जाती है अकेले रहना तुम्हें ये भी सिखाता है कि वास्तों में तुम्हारे पास खुद के अलावा और कुछ भी नहीं है उसे चोड़ देना ही सही है जिसे आपकी कीमत ही पता नहो जो करीबी थे कमबक्त वही फरेबी थे कभी किसी को खास मत समझना क्योंकि सारी परेशानियों की जड़ यहीं से शुरू होती है घमंड भरी बाते करके किसी का दिल नहीं दुखाना चाहिए क्योंकि समय घमंड भी तोड़ देता है और बात करने लायक भी नहीं चोड़ता दूसरों की जिन्दगी में अपनी जगए डूनना बंद कर दो विश्वास रखो आप हमेशा खुश रहोगे यहने बहुत करीब से देखा है रिष्टों को लोग यहां पल भर में ही पराया कर देते हैं उन गलतियों की कोई माफी नहीं होती जहां आप जानते हैं कि क्या सही है क्या गलत है लेकिन जानते हुए भी गलत का चुनाओ करें जिन्दगी में अगर बड़ा आदमी बनना है तो छोटे लोगों के मुँ कभी मत लगना रिष्टे दूर तक चलते अगर नाराजगी की उम्र कम हो जाए जल्दबाजी में फैस्ता लेके पस्तावा करने से अच्छा है कि आप थोड़ा रुक जाओ सबर करो जो सच में तुम्हारा है वो कभी किसी और का नहीं होगा तकलीफ हकीकत ने दी है वो आप तो आज भी खुबसूरत है सही कर्म वो नहीं है जिसके पनिडाम हमेशा सही हो सही कर्म वो है जिसके उद्देश कभी गलत नहों अगर आपको वक्त का पता ही नहीं चल रहा इसका मतलब आपका वक्त अच्छा चल रहा है